चलिए आज बना रहे हैं हम Chicken Fried Rice. बिल्कुल वो चाइनीज़ ठेले वाले होते हैं ना, टेस्ट बिल्कुल वैसे आएगा और भी बिना अजीनोमोटो डाले। बिल्कुल उतना ही टेस्टी बनेगा जितना मार्केट का टेस्टी होता है। तो सबसे पहले एग फ्राई करेंगे। तो कढ़ाई में दो छोटे चम्मच ऑयल लिए हैं, दो एग डाल लिया है मैंने और बिल्कुल इसे छोटे छोटे पीसेस करके हम रख लेंगे और इसे अलग से निकाल के एक प्लेट में अभी हम रख लेंगे। उसके बाद सेम कढ़ाई में दो से तीन चम्मच ऑयल हम और डालेंगे और छोटे छोटे पीसेस में कटे हुए चिकन 100 ग्राम के करीब चिकन है वो ले लेंगे। दो से तीन मिनट इसे बिल्कुल तेज़ आंच में हम भूनेंगे। उसके बाद आंच को कम करके इसे ढक के 10 मिनट के लिए पकने देंगे ताकि चिकन गल जाए। और अब चिकन को या तो आप कढ़ाई से हटा लीजिए या उसी कढ़ाई में आप इसे थोड़ा थोड़ा सा किनारे कर दीजिए, बीच में डाल लीजिए वापस से ऑयल। उसके बाद हम डालेंगे इसमें लहसुन। लहसुन को थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, डालेंगे साथ ही में प्याज, साथ ही में डालेंगे गाजर, डालेंगे बीन्स और सब छोटे टुकड़ों में कटा हुआ है और साथ ही में डाल देंगे हम शिमला मिर्च। और इन सारी वेजिटेबल्स को हमें बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई करना है। तो बिल्कुल अच्छे से चलाते हुए तेज़ आंच में आप अच्छे से इसे फ्राई कर लीजिएगा। और अब डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक, डालेंगे काली मिर्च आधा छोटा चम्मच कुटी हुई और अब डाल देंगे उबले हुए चावल। चावल आप बिल्कुल अपने पसंद के ले सकते हैं, आप चाहे तो बासमती राइस ले सकते हैं या डेली यूज़ के भी चावल ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे chilli vinegar, dark soya sauce और पनीर चिल्ली मसाला मार्केट में इजीली अवेलेबल है तो आधा छोटा चम्मच इस मसाले को डाल देंगे और डाल देंगे एक छोटा चम्मच शेजवान चटनी। और इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हमें चावलों को खूब अच्छे से मिलाना है क्योंकि ये फ्राइड राइस है तो राइस का फ्राइड होना बहुत ज़रूरी होता है। तो बिल्कुल पाँच से सात मिनट आप अच्छे से चलाते हुए इसे खूब अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। और इसके बाद जो अंडा हमने बना के रखा हुआ था वो इसमें हम डाल देंगे और वापस से दो से तीन मिनट बिल्कुल चलाते हुए राइस को अच्छे से फ्राई कर लेंगे और हमारा जो Chicken Fried Rice है बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।